Chahat Pandey ने अपना राशन Eisha को बहुत अच्छे तरीके से दे दिया पूरे घर के लिए यूज़ करने के लिए। उस चीज़ से अब Karan Veer की और दिग्विजय की काफ़ी ज़्यादा जली हुई है। अभी आप लोगों को तो पता ही है कि दिग्विजय और Karan Veer का कितना नेगेटिव दिमाग चलता है। अब उनके हाथ में जो है ये पावर आई है, सिर्फ उन्हीं के हाथ में नहीं पूरे घर के हाथ में आई है। अगर उनको जो है किसी को कुछ देना है तो उनको जो है दूसरे से कुछ लेना भी होगा, तो उसके लिए जो है बराबर बात भी करनी होगी। पर ये लोग इतने ज़्यादा भरे पड़े हैं कि भाई हम तो अब पूरा घर चलाएंगे, अब तो हम खाना देंगे नहीं किसी को, क्योंकि इनको, अ, ऐसा लगता है कि कशिश के हाथ में आटा है, चुम के हाथ में अंडे हैं, चावल है, हमारी तरफ ही जो राशन है, जो असली राशन है वो जो है वो हमारे तरफ ही है। पर इन लोगों को ये चीज़ नहीं पता कि भाई विवियन के पास हरी सब्जियां हैं, क्या रोटी बना के कच्ची खा लोगे, क्या ऐसी खा लोगे, क्या चावल बना के ऐसी खा लोगे। पर दाल जो है, दाल और कुछ और चीज़ जो है शकरकंदी यानी कि स्वीट पटैटो जो है चाहत के पास था, तो चाहत ने कुछ दाल वाल रखी हैं और स्वीट पटैटो जो है वो उसको दे दिया है, अ, सारा को दे दिया है। और ये सब चीज़ें होने के बाद जो है इवन दाले वाले जो है वो Eisha को बता दिया है कि Eisha यहाँ पर दालें पड़ी हैं पूरे घर के लिए, तुम यूज़ कर लेना, जो कि अच्छी बात की है चाहत ने, जो कि एक्चुअली में ऐसा ही करना चाहिए। टास्क को टास्क जैसा परफॉर्म किया पर सब लोगों को इक्वल समझा। वहाँ पर करण की बहुत ज़्यादा जली पड़ी है। करण का कहना ये है कि अच्छा आपने स्वीट पटेटो खाना था, आपने खा लिया और सारा को आपने दे दिया, आप अभी मैं, मुझे वो चीज़ मिली नहीं, मुझे वो, जो वो चीज़ अच्छी नहीं लगी, मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है, पूछना चाहिए था, देना चाहिए था। अभी आपने वो सब चीज़ें उनको दे दी है, आपको क्या कल को खाना नहीं चाहिए, आप क्या मांगेंगी नहीं? बोलिए ऑफ कोर्स मैं मांगूंगी, मैं दूंगी खाना, मेरे को चाहिए होगा खाना। तो फिर ये जो चीज़ें हैं, ये चीज़ें आप ऐसे कैसे दे सकती हो किसी को? ये जो है वो पैसा है आपके हाथ में, अब आप इसको कैसे यूज़ करोगे वो आपके ऊपर है। थाउजेंड एपिसोड आप करके आई हो कि आपको समझ नहीं आता? बेवकूफ़ करण थाउजेंड एपिसोड एक रियलिटी शो के नहीं करके आई, वो, वो एक स्क्रिप्टेड शो है जिसमें उसको बहू का पता नहीं किसका रोल जो है मिला था, उसको वो प्ले कर रही थी और उसी चीज़ में जो है थाउजेंड एपिसोड करके जो है उसका आधा करेक्टर जो है डेली सोप का बन चुका है। और अब जो है तुम उसको इस तरीके से समझा रहे हो कि तुमको ऐसा करना चाहिए था, वैसा करना चाहिए था, और उसको डरा रही हो कि भाई मेरे पास जो चीज़ है वो मैं तुमको नहीं दूंगा, मेरे को बुरा लगा है, उसको डराने के अंदर से कोशिश कर रहा है। तो आखिरकार ये इन, इन लोगों की इतनी ज़्यादा जली पड़ी है ना कि इन लोगों का ऐसा है कि दूसरे पूरे घर वाले भी जो है वो हमारी तरफ आए और इन लोगों को सताएं और इस तरीके से जो है ये सब चीज़ें चले। क्या ये ऐसा बिहेव सही है एक इंसान के लिए, एक इंसान, अ, के साथ करना? इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।